तो यहाँ पर आप देखेंगे प्रस्तुतः पाठः कुंदमाला इति नाम्नो दिंगनाग विरचितः संस्कृतस्य प्रसिद्ध प्रसिद्ध नाट्य ग्रंथस्य पंचमाकात उसके बाद संपादन कृत्वा संकलितो अस्ति। ठीक है, तो ये यहाँ पर लिखा हुआ है। अब इतना ज़्यादा मुश्किल प्रोनाउंसिएशन के बाद आपको पढ़ने के बाद आपको इसका हिंदी तो एकदम पता नहीं चलेगा, लेकिन हमारे वेबसाइट पर आने के बाद मैंने काफ़ी ज़्यादा मेहनत करके इसका हिंदी आपको निकाल करके दे दिया, काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो देखिए इस दोनों को साथ में लेकर के पढ़ने का कोशिश कीजिए, ज़्यादा मज़ा आएगा, ज़्यादा समझ में आएगा। तो यहाँ से हम इस पर क्लिक करते हैं, देख सकते हैं प्रस्तुत पाठ दिंगनाग द्वारा संस्कृत के प्रसिद्ध नाटक ग्रंथ कौन सा, कुंदमाला के पंचम अंक से संपादन करके लिया गया है। अब तो एकदम क्लियर हो गया होगा कि यह जो पाठ है यह एक कोई आदमी थे दिंगनाग, उनके द्वारा प्रसिद्ध नाटक ग्रंथ, उनके द्वारा एक प्रसिद्ध नाटक ग्रंथ लिखा गया था कुंदमाला, ठीक ना। ये नाटक ग्रंथ है कुंदमाला, प्रसिद्ध था जो कि ये व्यक्ति लिखा है। उसके पंचम अंक से, ठीक ना, पंचम पाठ कुछ होगा वहाँ से, पांचवा पाठ से या पांचवा अंक से संपादन करके इस पाठ को लिया गया है, एडिट करके लिया गया है, ठीक है। अब ये लाइन तो आपका क्लियर हो चुका होगा इसमें से कि प्रस्तुत पाठ कुंदमाला जो है इस ग्रंथ से के द्वारा रचा गया संस्कृत का षष्ठी विभक्ति है यहाँ पे, फिर यहाँ भी षष्ठी विभक्ति है, फिर यहाँ पर देख सकते हैं कि बालकात, तो यहाँ पर पंचमी विभक्ति है और संपादन करके यहाँ पे संकलित और संकलित है, लिया गया है, जो भी बोल सकते हैं। तो इस तरह से आप पढ़ सकते हैं। अब हम आगे पढ़ते हैं कि आगे क्या है। तो यहाँ नाटक के अंश में राम अपने पुत्रों लव कुश को सिंहासन पर बैठाना चाहते हैं, किंतु वे दोनों विनम्रता पूर्वक उनको मना करते हैं। सिंहासन पर बैठे हुए राम दोनों के सौंदर्य को देखकर मुग्ध होकर अपने गोद में बैठाते हैं। इस पाठ में शिशु प्रेम का मनोहर वर्णन है। ओके, तो इतना आपने समझ लिया। अब जिन लोगों को हिंदी भी समझ में नहीं आती उनके लिए मैं आज ही इसको अंग्रेजी को रेडी कर दूंगा, इंग्लिश ट्रांसलेशन को। तो एक्चुअली यहाँ पर हम जब आएंगे और नीचे, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर फिर से कुछ लिखा हुआ है। ये आपके बुक का लाइन है काला कलर से, उसको हमने हिंदी कर दिया। सिंहासन पर राम बैठे हुए हैं, फिर भांड के द्वारा दिखाए हुए रास्ते वाले तपसी तापसी कुश लव प्रवेश करते हैं। अब जैसे जो भांड वर्ड है, अब इसका मतलब क्या हुआ भांड का, तो देखिए यहाँ पर मुश्किल वर्ड का मैंने डाल दिया है। वे लोग जो किसी भी कुल का, खानदान का इतिहास जानते हैं, बताते हैं और गाते हैं। तो पहले के टाइम पर क्या हुआ करता था कि कुछ लोग होते थे, ठीक ना, कुछ लोग होते थे किसी जाति समूह के जिनको भांड कहा जाता होगा। वो क्या करते थे कि किसी कुल का, खानदान का इतिहास जानते हैं और बताते हैं और गाते हैं। तो जैसे कि रघुवंश का, राम जी का जो कुल वगैरह होगा, सूर्यवंशी जो वो लोग थे, तो उनका खानदान और इतिहास सब कुछ जानते थे। कौन? वो भांड। तो वही बताता था, गाता था। तो उसी भांड के बताए के बाद, बताने के बाद लवकुश जो है ये राम जी के जो भी इनका राज दरबार था वहाँ पर आए थे। तो वहाँ पर गाना वगैरह गाएंगे। आप लवकुश का अगर आप सीरियल वगैरह देखे होंगे टीवी में तो आपको पता होगा। ओके, और नीचे आते हैं, यहाँ पर फिर देखिए इस तरह से लिखा है, विदूषक लिखा है, लव कुश लव लिखा है, रामह लिखा है। यहाँ पे कुश बोलेंगे इसको, मुझे थोड़ा सा दिक्कत है, इसके लिए मैं पहले ही मैंने आपसे माफ़ी मांग लिया है। अब हम यहाँ पर पढ़ते हैं विदूषक। ओके, तो यहाँ पर देखिए इधर से आर्य यहाँ से, मतलब किसी को हम स्वागत करते टाइम बुलाते हैं तो उस तरह से कितने अच्छे से बुलाते हैं, इधर से आर्य यहाँ से, यहाँ से, हाँ आइए आइए, इस तरह से। फिर है कुश लव, पास आकर और राम को प्रणाम करके दोनों भाई आए। क्या महाराज की खैरियत है? महाराज मतलब क्या आप ठीक ठाक हैं, ये पूछ रहे हैं। राम जी ने कहा, तुम्हारे दर्शन से कुशल प्रतीत होता हूँ, क्या हम आपके कुशल प्रश्न के भाजन हैं? ठीक है, लिखा हुआ, क्या हम आपके कुशल प्रश्न के ही भाजन हैं, ही यहाँ पर वर्ड है। क्या मतलब, कहने का मतलब ये है कि सिर्फ और सिर्फ कुशलता पूछेंगे आप बच्चों, सिर्फ कुशलता पूछोगे या फिर थोड़ा कुछ और? फिर से अतिथि जन के योग्य गले लगने का नहीं, गले नहीं लग, लगना चाहोगे, गले लग के फिर दोनों भाई गले लग जाते हैं राम जी के। फिर राम बोलते हैं, आहा, दिल पर असर करने वाला स्पर्श है। ओ हो हो, समझ रहे हैं आप, एक दो बेटे अपने पापा के पास जाते हैं और वहाँ पर अनजान की तरह शुरुआत में और गले लगते हैं और पापा को सब कुछ पता है, तो ऐसे में उनको ये वर्ड तो निकलना लाजमी है। ओके, और नीचे आते हैं, फिर यहाँ पे लिखा है आधे आसन पर बैठते हैं। ठीक है, आधे आसन पर राम जी बैठते हैं, पूरा पे नहीं बैठते हैं। उसके बाद यहाँ पर देखिए दोनों ने कहा निश्चित रूप से यह राजा का सिंहासन है, यह बैठने युक्त नहीं है। दोनों भाई अपने आप में विचार करते हैं, बोलते हैं कि ये राजा का सिंहासन, राजा बैठेंगे, हम लोग क्यों बैठेंगे। प्रतिष्ठा के विनाश के लिए विघ्न न हो, इसलिए गोदी में बैठी सिंहासन बाधित है। तो यहाँ से क्या समझ में आ रहा है कि प्रतिष्ठा को देखते हुए कि सिंहासन पे राजा बैठता है, तो इनको उन्होंने राम जी ने गोदी में बैठाते हैं, गोदी में, ठीक है, ओके। और नीचे आते हैं, क्या लिखा है यहाँ पर देख सकते हैं कि दोनों अनिच्छा से नाटक करते हैं, राजन ज़्यादा कुशलता मत करें। ठीक है, दोनों अनिच्छा से मतलब कि नाटक करते हैं, मतलब उनका इच्छा नहीं था, नाटक करते हैं खाली। क्या करते हैं, राजन ज़्यादा कुशलता मत करें।
ज़्यादा शर्म मत करें। अब ये राजा बोल रहा है, मतलब ये दोनों बैठाना चाहते हैं, राम जी बैठाना चाहते हैं इन दोनों को, और ये दोनों ऊपर से बस फॉर्मेलिटी पूरा कर पूरा कर रहे हैं कि नहीं नहीं हम ठीक हैं, मत बैठाइए, ऐसा कुछ। राजन ज़्यादा कुशलता मत करें। अपने वर्ड में इन्होंने अच्छे लहजे में कहा है कि ज़्यादा आप कुशलता मत करें, कुशलता मत करें। ओके, फिर ज़्यादा शर्म मत करें। अब मेरे श और स में थोड़ा सा बार बार बोल रहा हूँ। ओके, नेक्स्ट आते हैं। ये यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक आ गया है श्लोक। श्लोक जैसे ही आया हम करेंगे इसका अन्वय। अन्वय जैसे ही करेंगे हम करेंगे इसका सरलार्थ। अन्वय क्यों करते हैं? ताकि एक श्लोक को, एक श्लोक को ढंग से हम समझ सकें और समझने के बाद उसका सरलार्थ कर सकें, इसके लिए हम अन्वय कर किया करते हैं। अब यहाँ पर देखिए इसका मीनिंग क्या है। गुणी महान लोगों के लिए भी छोटी उम्र के वजह से शिशु जन प्यारे होते हैं। बाल भाव से ही चंद्रमा भी शिवजी के मस्तक पर केतकी के फूलों से निर्मित आभूषणों की भांति सुशोभित होता है। तो ये एक जो है ना, ये श्लोक है, श्लोक है जिसमें ये कह रहा है कि गुणी और महान जो व्यक्ति के लिए भी छोटी उम्र के वजह से शिशुजन प्यारे होते हैं। मतलब बहुत ज़्यादा बड़े जो लोग हैं ना, उनके लिए भी जो छोटा-छोटा बच्चा सब होता है वो सब प्यारा होता है। जैसे कि मोदी जी हैं या कोई भी बड़ा लोग है, उनके सामने एक छोटा सा नन्हा सा सुंदर सा बच्चा चला जाएगा तो फिर भी वो प्यार करेंगे, क्योंकि बहुत बड़े हैं फिर भी उनको छोटे बच्चे से लगाव होगा ही होगा। ओके, तो अब निचला वर्ड क्या है? बाल भाव से ही चंद्रमा भी शिवजी के मस्तक पर केतकी के फूलों से निर्मित आभूषणों की भांति सुशोभित हैं। तो कह रहा है कि बिल्कुल उसी तरह प्यारे होते हैं छोटे शिशु शिशुजन, जिस तरह से चंद्रमा जो है बचपन से ही शिवजी के जटा जो है वहां पर मस्तक पर वहां पे ये आभूषण की तरह हैं, सुशोभित है। कौन? चंद्रमा। ओके, तो अब हम नीचे आते हैं और थोड़ा सा आपको दिखाते हैं फिर क्या लिखा है। राम यह सौंदर्य को देखने से उत्पन्न जिज्ञासा से पूछता हूँ। राम जी बोलते हैं कि क्षत्रिय कुल पितामह के सूर्य या चंद्र आपके वंश के निष्पादक कौन है? राम जी पूछते हैं किन से? लव कुश से पूछ रहे होंगे। क्या पूछ रहे हैं? आपके यह सौंदर्य को देखने से उत्पन्न जिज्ञासा से पूछता हूँ। वो लोग बहुत ही ज़्यादा सुंदर थे, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल बच्चे थे, सुंदर थे, स्मार्ट थे, ठीक ना, हर तरह से। तो उनसे क्या प्रभावित हो गए राम जी और पूछे कि क्षत्रिय कुल पितामह के सूर्य या चंद्र आपके वंश के निष्पादक कौन है? ठीक है, क्षत्रिय कुल में हो तो सूर्य हैं या चंद्र हैं, आपके वंश के कौन निष्पादक है, कहाँ से आपका चला आ रहा है? लव बोलता है भगवान सूर्य, सूर्य से इनका चला आ रहा है। तो राम जी फिर बोलते हैं किस तरह हमारे समान कुल में उत्पन्न हो गए कि हमारे ही कुल में, हम भी रघुवंशी, हम भी सूर्यवंशी, कैसे तुम भी आ गए इसी में? अब विदूषक बोलता है, क्या दोनों का उत्तर एक ही है? हम दोनों सगे भाई हैं। लव बोलता है कि हम दोनों सगे भाई हैं तो हम दोनों तो भाई होंगे ही होंगे। दोनों का उत्तर एक ही है कि हम दोनों भाई हैं। और भी नीचे देखते हैं क्या लिखा है, शरीर की बनावट भी एक जैसी है। राम जी बोलते हैं आयु तो कुछ अंतर नहीं है, आयु भी सेम है, दोनों का उम्र भी सेम है। लव हम दोनों जुड़वा हैं। <laughs> ये बोल रहा है कि हम दोनों जुड़वा हैं। राम अब सही है, क्या नाम है तुम लोगों का? राम जी पूछते हैं। लव आर्य की वंदना में लव ऐसा खुद को सुनाता हूँ। अब आर्य जो था उनकी वंदना में क्या करेंगे? लव ऐसा खुद को सुनाता हूँ। कह रहा है कि मेरा नाम लव है, ये बोलने का स्टाइल है। क्या देख रहे हैं बच्चा स्मार्टली बोला है कि इसकी वंदना में ऐसा मुझको लोग, अ, लोगों को सुनाता हूँ। कुश को, कुश को निर्देश करके आर्य की गुरु चरण वंदना में। ओके, अब कुछ शायद गाना वाना में भी कुछ करें। फिर कुश बोलता है मैं भी कुश इस नाम से अपने आप को सुनाता हूँ। ये स्टाइल है बोलने का, डायरेक्टली बोल सकता था कि मेरा नाम कुश है, लेकिन स्मार्ट बच्चे हैं ना, इसलिए। अब राम, अहो बहुत हर हर्षजनक शिष्टाचार, क्या नाम है आपके गुरु का? बोलते हैं कि आपका तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा शिष्टाचार है, तो आपके गुरु जी का क्या नाम है? आपका कोई तो टीचर होगा ना, जैसे आप मेरे स्टूडेंट हैं तो आपका टीचर कौन है? मैं हूँ, MakeToss। तो इसी तरह से इनका भी तो कोई ना कोई टीचर होगा। तो लव ने कहा वाल्मीकि जी, भगवान बोलते हैं गुरु जी को, तो कहीं ना कहीं टीचर भगवान के लगभग तुल्य होता है, क्योंकि वही बताता है आपको कि भगवान वो है, वो पिता है, वो ऐसे करना है, हर मार्गदर्शन आपको टीचर देता है। तो इसीलिए टीचर की जो है इज्जत करनी चाहिए, उनका रिस्पेक्ट करना चाहिए। अब राम जी फिर बोलते हैं क्या, किस संदर्भ के द्वारा? लव बोलता है उपनयन के दीक्षा के द्वारा। अब पूछता है कि वाल्मीकि कैसे आपके गुरु हो गए? राम जी पूछते हैं। लव बोलता है उपनयन के दीक्षा के द्वारा, दीक्षा हुआ था और उपनयन कोई चीज़ होगा, इस समय पे दीक्षा के द्वारा ये लोग गुरु बने हैं। ओके, जैसे कि आज के भी टाइम पर दीक्षा दिया जाता है तब जाकर के लोग, अ, गुरु बनता है, नॉर्मली ऐसे ही मान लेने से गुरु नहीं हो जाता है। हालांकि इसमें क्या चीज़ें हैं, आज के टाइम तो कलयुग है, कुछ भी हो सकता है। उस टाइम पर दीक्षा लेने के बाद लोग गुरु मानते थे।
राम, यहाँ मैं आपके पिता का नाम जानना चाहता हूँ। राम जी पूछते हैं कि अब मैं आपके पिताजी का नाम जानना चाहता हूँ। लव बोलता है, मैं उनका नाम नहीं जानता हूँ, इस तपोवन में उनका नाम कोई नहीं लेता। अब तो वो बच्चा है, उसके पिताजी का नाम कोई लेता ही नहीं है तपोवन में, क्योंकि वो बहुत बड़े आदमी है, नाम से कोई कैसे पुकार देगा, ठीक है, ये चीज़ें हैं। अब राम बोलता है वाह श्रेष्ठता। कुश बोलता है मैं जानता हूँ उनका नाम। राम बोलता है बोलो। राम बोलते हैं बोलो। कुश बेरहम नाम है, बताइए कितना स्मार्ट बच्चा है, गजब का जवाब दिया है। राम बोलते हैं मित्र निश्चय ही अजीब नाम है। अब क्या बोलेंगे, तो लाज पचा रहे हैं। ओके, अब हम और नीचे आते हैं और फिर आगे पढ़ते हैं। लिखा है विदूषक सोचकर, ऐसा है तब पूछता हूँ, बेरहम ऐसा कौन बोलता है? कुश माँ। कुश बोलता है मेरी माँ बोलती है तुम्हारे पिता का नाम बेरहम है। क्यों? क्योंकि इन्होंने निकाल दिया था सीता जी को। क्यों निकाला था? क्योंकि कुछ लोग क्या कहेंगे, लोग इस डर से कि लोग क्या कहेंगे, लोगों के डर से ताना को न सुनते हुए इन्होंने सीता जी को निकाल दिया और सीता जी चली गई वाल्मीकि जी के आश्रम में। तो वहाँ पर जाकर के सारी चीज़ें हुई थी। फिर वो दोनों बच्चे आए थे और यहाँ पर पूछ रहे हैं। तो राम जी गलत थे, सही थे कि सही नहीं थे, इस बारे में आपका क्या मानना है, आप कमेंट कीजिएगा। हालांकि भगवान को हम लोग बोलते हैं कि उनकी गलती कुछ भी नहीं थी, तो अगर वो भगवान है तो सीता माता जी क्या है, वो भी तो देवी हैं, वो भी तो भगवान के ही तुल्य हैं। तो दोनों में कौन सही कौन गलत, ऐसा क्यों हुआ क्यों नहीं हुआ, ये तो फिर चले जाएंगे हम उसमें वाद विवाद में, इतिहास पूरा ग्रंथ सब खोलना पड़ेगा फिर। तो विवाद यहाँ पर हो सकता है, बहुत सारे लोगों का मानना कुछ और होगा, कुछ लोगों का मानना कुछ और होगा। फिलहाल हमें हमारा वो मकसद नहीं है, हमारा वो यहाँ पर हमें पढ़ाना है फ़िलहाल। तो आप भी पढ़िए यहाँ पर कि यहाँ पर आपको एग्जाम में क्या क्या चीज़ें आएंगी, उसमें घुसेंगे तो फिर घुसते ही रह जाएंगे वाद विवाद में। विदूषक जो है यहाँ पर क्या बोल रहा है, क्या क्रोधित रूप में ऐसा कहती है या प्रकृति रूप में? विदूषक पूछता है कि क्या खिसिया करके गुस्सा में पूछती हैं, बोलती हैं ऐसा कि बेरहम है या नॉर्मली बोलती हैं? कुश बोलता है यदि हम दोनों के बाल स्वभाव से कुछ बदतमीजी देखती है तब ऐसा डांटती है। अगर हम लोग बदतमीजी करते हैं ना तब वो गुस्सा में ऐसा डांटती है, बेरहम के पुत्रों चंचलता मत करो, मतलब गुस्सा में ही बोलती है, नॉर्मली नहीं बोलती है। ये अच्छी बात है कि सीता जी अभी भी प्रेम बहुत ही ज़्यादा करती हैं। यदि इन दोनों के पिता का नाम बेरहम है तो इन दोनों की माता उसके पिता के द्वारा अपमानित होकर घर से निकाली गई होगी, इसीलिए इस वचन से दोनों पुत्रों को डांटती है। वाह वाह, विदूषक जो है ये हिंट मार रहा है राम जी को।
कि इसके वजह से आपने निकाल दिया होगा, मतलब टोन मार रहा है कि <laughs> आपने नहीं निकाला, मतलब किसी और के आ, किसी और के कंधे पे बंदूक रख के इनको गोली मार रहा है। राम जी बोलते हैं अपने मन में इस तरह मुझे धिक्कार है, यह तपस्विनी यह तपस्विनी मेरे किए गए दुराचार से अपने संतानों को ऐसे क्रोध भरी बात बातों से डांटती है। आंसू भरे आंखों से देखते हैं। राम जी की आंखों में थोड़ा सा तो आंसू आएगा ही, आंसू आ भी चुका था कि ऐसा डांटती है मेरे ऐसा करने पे मेरे बच्चों को कोई क्यों डांटेगा, मतलब वो तो उनकी माँ है तो उनको तो हक है ही, इन पिताजी भी हैं, इनको बुरा भी लग रहा है कि नहीं डांटना चाहिए ऐसे वर्ड से। अब राम जी बोलते हैं यह बहुत लंबा और कठोर स्थानांतर गमन है। विदूषक को देखकर इशारा से बोलते हैं ऐसा, जिज्ञासा वश मैं इनकी माता का नाम जानना चाहता हूँ और स्त्रियों के लिए वहाँ रहना उचित नहीं है, विशेषकर तपोवन में, तब यहाँ क्या उपाय है? विदूषक इशारा से, मैं फिर से पूछता हूँ सामने से, क्या नाम है तुम दोनों की माता का? लव। उनके दो नाम हैं। विदूषक, किस तरह, कैसे? लव, तपोवन में रहने वाली देवी नाम से सभी आवाहन करते हैं, बुलाते हैं, तपोवन में रहने वाली देवी। तथा भगवान वाल्मीकि बोलते हैं उनको वधु। ठीक है, ये दोनों नाम है उनका। और नीचे चलते हैं, फिर राम जी बोलते हैं राम, और इधर से भी मित्र कुछ समय के लिए। विदूषक नजदीक जाकर, आप आज्ञा दीजिए। राम, क्या इन दोनों बालकों का और हमारे परिवार की कहानी पूर्ण रूप से एक जैसी है? यहाँ पर बोलते हैं राम जी विदूषक को, थोड़ा इधर भी ध्यान दीजिए ना मेरे तरफ, मैं भी आपसे कुछ बात करना चाहता हूँ। क्या इन, जैसे कान में पूछ रहे हैं, क्या इन दोनों बालकों की हमारी जैसी कहानी है क्या, हमारे परिवार की? थोड़ा मिलता जुलता जैसा लग रहा है, कुछ दिक्कत तो है यहाँ पर। परोक्ष में पर्दे के पीछे इतना वक्त हो चला, रामायण गान का विशेष कार्य व्यवस्था किस लिए नहीं किया गया, पीछे से ये सब चीज़ हो रहा है। दोनों राजन, गुरु संदेश का संदेशवाहक हमें जल्दी करने के लिए कह रहा है। ओके, मतलब गुरु का संदेशवाहक, गुरु का संदेशवाहक जो है उनके किनके गुरु, दोनों बालकों के गुरु के संदेशवाहक कोई था, मैसेज लेकर के आया था, वो जल्दी करने के लिए कह रहा है। राम, मेरे द्वारा भी मुनि का कार्य सचमुच सम्माननीय है, क्योंकि अब आगे देखते हैं क्या यह श्लोक होगा एक, यहाँ पर देख सकते हैं एक श्लोक आ गया। अब श्लोक का अन्वय करेंगे, अन्वय का फिर अर्थ निकालेंगे, तो यहाँ पर अर्थ भी आ चुका है। आप दोनों गाने वाले हैं, तप के सागर पुराण मुनि वाल्मीकि कवि भी हैं। धरा का प्रथम बार धरा पर प्रथम बार अवतरित संवादशील वाणी का यह संदर्भ है और यह सराहनीय कथा कमलनाभि विष्णु से संबंधित है और वह और यह पारिवारिक जन निश्चित रूप से श्रोताओं के प्र-, को प्रसन्न करने वाला है। अब जो भी है ये तो श्लोक है, तो इसमें उतना ज़्यादा अभी मैं टाइम बर्बाद नहीं करूंगा, टाइम वैसे भी लंबा हो चुका है, तो जल्दी जल्दी हम इसको ख़त्म करेंगे इस चैप्टर को। मित्र, मानव का यह सरस्वती अवतार असाधारण है, तब मैं दोस्तों और लोगों को सुनाना चाहता हूँ। नज़दीक आओ सभासदों, लक्ष्मण हमारे पास भेज दो, लक्ष्मण को हमारे पास भेज दो, मैं भी इन दोनों के लंबे वक्त के दुख को दूर करके लाता हूँ। मैं भी इन दोनों के, किन दोनों के, बालकों के, लव कुश के लंबे वक्त का जो दुख है उनको दुख करके लाता हूँ। इस तरह सभी निकलते हैं और मैं भी सब लोग जा रहे होंगे सीता जी को लाने के लिए वापस से। और यहाँ पर जो है गाना वगैरह शायद चला होगा, उसके बाद गाना वाना जो भी वो लोग दोनों आए थे गाना गाने के लिए, इसके लिए आप, अ, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, रामायण का पूरा का पूरा सीरियल देखिएगा उस एपिसोड को, तो आपको मज़ा भी आएगा। ओके, यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है प्रीवियस चैप्टर, जैसे ही क्लिक करेंगे पिछले चैप्टर पे चले जाएंगे, यहाँ पे चैप्टर थ्री पे चले जाएंगे यानी कि, ठीक है, ये चैप्टर नंबर फोर है, अभी जो पढ़ा है Chapter 4 है। तो करेंट Chapter 4 जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस पे अगर आप क्लिक करेंगे तो NCERT exercise पे चले जाएंगे। और ये क्या था, ये तो ट्रांसलेशन था। अगर अगले पेज पे जाना है तो Chapter 5 पर क्लिक कर देंगे तो फिर इसमें दोनों मिल जाएगा, हिंदी ट्रांसलेशन और NCERT exercise. इसमें भी हिंदी ट्रांसलेशन और NCERT exercise. और यहाँ पर क्या मिलेगा बीच वाले में, क्योंकि यहाँ पर तो हमारा ये ट्रांसलेशन हो चुका है तो बीच वाले पर क्लिक करेंगे तो NCERT exercise. अब इस पर क्लिक कर देते हैं, इस वीडियो को एंड करेंगे और दूसरे वीडियो में फिर हम किसी और टॉपिक के साथ में आएंगे। तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, दबा करके लाइक कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा कि आपको इस वीडियो में सबसे अच्छी बातें इस कहानी की कौन सी लगी। आपको ज़्यादा अच्छा लव लगता है या ज़्यादा अच्छा कुश लगता है? कुश आप किसके पार्टी से हैं? मैं तो कुश, अ, कुश के पार्टी से हूँ। अब क्यों हूँ क्यों नहीं हूँ, आप भी कमेंट कीजिएगा कि आपको कौन अच्छा लगता है। और तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। देखते रहिए और सीखते रहिए।